स्वागत है आप सभी का। प्राथमिक शिक्षक भर्ती आना सौ परसेंट। शिक्षा मंत्री के भाषण तो पाँच सालों से आप यही सुन रहे हैं, जिनका कोई मतलब नहीं है। तैयारी में लग जाओ, यही समय है। दोस्तों, ये तो एक लुभावना थंबनेल था, जिसके माध्यम से आप जुड़ सकें। आपको सच्चाई में बताना चाह रहा हूँ कि उम्मीद काफ़ी ज़्यादा लगा के रखी गई थी कि शिक्षक भर्ती आपको 2024 में देखने को मिल जाए, लेकिन असलियत में क्या है सच्चाई आपके सामने है। भर्ती 2026 के बाद ही आपको देखने को मिल सकती है। ठीक है, इतना लंबा समय काफ़ी लोगों की ओवर एज हो जाएगी, काफ़ी लोग भर्ती की तैयारी करना छोड़ देंगे। आपको मैं हकीकत बताना चाहता हूँ कि भर्ती की उम्मीद का सुनहरा मौका आपने किस तरह से उसे अंत में, यानी कि उसका उसका खात्मा कर दिया आपने। खात्मा किस तरह से किया कि आपको लगता है कि उत्तरप्रदेश की शिक्षक भर्ती को छोड़कर आप राजस्थान में भर्तियाँ निकलती हैं, उसमें अप्लाई करेंगे हो जाएँगे, बिहार में निकलेगी उसमें अप्लाई करेंगे हो जाएँगे, फिर उत्तरप्रदेश में निकलेगी फिर आप हो जाएँगे। लेकिन उत्तरप्रदेश में निकलनी भी तो चाहिए, वो किसी और के प्रयास से नहीं निकलेगी। दोस्तों, आज मैं सच्चाई आपको बताना चाह रहा हूँ। सच्चाई यह है कि कोई भी राजनीतिक पार्टी उत्तरप्रदेश में आप गवर्नमेंट देख लीजिए, वर्तमान गवर्नमेंट देख लीजिए कि योगी बाबा जी की गवर्नमेंट है, विपक्ष पार्टी जो विपक्ष में पूरी मजबूती के साथ अपनी आवाज़ रखती है, लेकिन वह बिल्कुल शिक्षक भर्ती की आवाज़ में आवाज़ मिला के नहीं रखती है। एक दो विधायक खड़े होंगे, पूछ लेंगे शिक्षा अगली शिक्षक भर्ती कब आएगी, क्या होगा, बाकी सब पूरा आप देखिएगा पूरा मुद्दा शिक्षा मित्र पर रहता है। वो भी मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन हमको सबको चाहिए शिक्षक भर्ती। शिक्षक भर्ती के लिए कोई भी विधायक चाहे पक्ष का हो चाहे विपक्ष का हो नहीं तैयार रहता है, क्योंकि उन्हें भी लगता है कि अगर वो सत्ता में आएँगे तो रो, रोजगार मांगेंगे तो हम कैसे देंगे, फिर ये विपक्ष वाले लड़ेंगे। अब माहौल ऐसा बन गया है कि शिक्षक भर्ती को उत्तरप्रदेश टरकाने के लिए बिहार की शिक्षक भर्ती ऐसे समय पर ये देने वाले हैं बिहार गवर्नमेंट कि आप उत्तरप्रदेश की शिक्षक भर्ती का पूरा मुद्दा भूल जाएंगे, क्योंकि हज़ार दो हज़ार सीटों पे आप फाइट करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, वो हज़ार या पाँच सौ पर ही उनको लेना है। भर्ती तो निकालेंगे, एक लाख निकालेंगे, लेकिन करते कितने हैं आप देख लीजिए, देने तो उत्तरप्रदेश के कई लाख हो जाते हैं। दोस्तों, जितने भी बीटीसी वाले अभ्यर्थी हैं उनका उद्धार उत्तरप्रदेश की ही शिक्षक भर्ती से होगा। आपके जानने वाले ही कई लोग होंगे, कई लोग में कुछ ही जो बिहार में पा गए होंगे नौकरी, उनसे पूछिएगा क्या हाल है, वो कितनी जल्दी उत्तरप्रदेश आना चाहते हैं। दोस्तों, अपने दम पर चलिए। आप सारे यूट्यूब चैनल को देखिएगा, वो बी डी बी एड को बहुत महत्व देते हैं, बीटीसी के अभ्यर्थियों को इतना महत्व नहीं देते हैं। जो एक सच्चाई है, सौ परसेंट की आपको सच्चाई मैं बताना चाह रहा हूँ। शिक्षक भर्ती आपके संघर्षों से आएगी। दस लाख से ज़्यादा आपकी संख्या है, सड़क पर उतरिए, तभी कुछ रास्ता है, तभी कुछ रास्ता है। पदों की संख्या तो बहुत खाली है, पचासी हज़ार इन्होंने बता दिया है पद खाली हैं, जबकि अगर आंकड़े देखे जाएँ तो बहुत से आंकड़े हैं कि साठ हज़ार लगभग कम से कम शिक्षकों का रिटायरमेंट हुआ है पिछले छः सालों में। एक लाख बत्तीस हज़ार से कम कर दिया जाए साठ हज़ार, कितना होगा? बहुत कम हो जाएगा भाई। अब शिक्षा मित्रों को जोड़ते हैं, आपको बता दे रहे हैं, आउटसोर्सिंग के माध्यम से करीब एक लाख से ज़्यादा भर्तियाँ करेंगे ये, सुनने में जहाँ तक आ रहा है। तो आउटसोर्सिंग का मतलब है कि जैसे कि एक शिक्षा मित्रों का जैसे होता है, ऐसा ही एक नया संविदा पर कर्मचारी रखे जाएँगे, सरकारी हो गए ही नहीं। आप क्या करेंगे? कुछ नहीं कर पाएँगे भाई। पचास पचास सौ सौ की संख्या में कुछ नहीं कर पाएँगे। शिक्षक भर्ती अगर लोकसभा चुनाव से पहले आप मंजूर नहीं करवा पाते हैं, आप उसके बाद नहीं करवा पाएँगे। 2026 में जब बढ़िया सीटों से बढ़िया सीट जीत कर वो लोकसभा सत्ता, लोकसभा में चुनाव जीतेंगे, विधानसभा में तो ऑटोमेटिक ही वो जीत जाएँगे भाई। प्रशासन पूरा सहयोग करेगा। कहाँ से आप पूरा कह सकते हैं कि आप हरा सकते हैं? आपको जब तक सड़क पर नहीं उतरेंगे आप, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार की भीड़ जब तक नहीं उतरेगी तब तक कुछ नहीं होने वाला है, कुछ नहीं होने वाला। उम्मीद लग रही थी, उम्मीद अब बिल्कुल ख़त्म कर दी है हमारे शिक्षा मंत्री जी ने। योजना है ही नहीं। अभी आप देखेंगे बिहार में आएगी, राजस्थान में भी आएगी, मध्य प्रदेश में भी आएगी, दिल्ली में भी आएगी, उत्तराखंड में भी आएगी, सब जगह होगी और चल रही होगी, सिर्फ उत्तरप्रदेश में नहीं आएगी। इन्होंने पाँच साल में पता नहीं कैसा डोज पिला दिया है कि इनके न शिक्षक कम हो रहे हैं, न शिक्षक रिटायर हो रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है। दोस्तों, संघर्ष के लिए मैदान में आइए, अन्यथा कोर्स लीजिए और जो कुछ करना है करिए, लेकिन आपका उद्धार सिर्फ, क्योंकि आपकी संख्या इतनी है, आपका उद्धार सिर्फ शिक्षक भर्ती से ही होगा। ये हज़ार हज़ार पाँच पाँच सौ की भर्तियों से आपका उद्धार नहीं होने वाला है। किसी भी स्टेट में जाएंगे आखिरकार आपको भागना उत्तरप्रदेश ही पड़ेगा, क्योंकि ये आपका प्रदेश है। जो आंकड़े बताए जाते हैं गवर्नमेंट के द्वारा, वो बिल्कुल आंकड़े सौ परसेंट गलत हैं। जो बताती है कि गवर्नमेंट बताती है कि बेरोजगारी दर दो परसेंट है, अगर दो परसेंट है तो साठ हज़ार की पुलिस भर्ती में पचास लाख से ज़्यादा फॉर्म कैसे पड़ गए? जबकि पुलिस की भर्ती में एक एज लिमिट रहती है, कुछ क्राइटेरिया रहते हैं। अगर चालीस साल छूट दी जाए तो इसके फॉर्म एक करोड़ के ऊपर जाएंगे। लेकिन दावों में, आंकड़ों में सरकार कुछ भी बताती है, उन दावों आंकड़ों में मत जाइए। शिक्षक भर्ती आप लेंगे अगर आप दो हज़ार या तीन हज़ार वैकेंसियों पे मत जाइए, क्योंकि आप अदर स्टेट में जाएंगे तो जर्नल में काउंट होंगे। वहाँ पे अदर स्टेट वालों को कितना कोटा है, ठीक है, उसी में आपको फाइट करनी है। मुश्किल होगी, ज़रूरी नहीं होती गवर्नमेंट पूरे पद भरे, क्योंकि अगस्त में भी बिहार वाले को वैकेंसी देनी है, तो इसी में से वैकेंसी बचा बचा कर अगस्त में पूरा करेंगे। दोस्तों, संघर्ष के लिए मैदान में आइए। हमारे नेता, हम सभी के शिक्षक भर्ती के नेता, एकमात्र नेता मैं बताना चाहूँगा रजत सिंह है, उनका समर्थन कीजिए, मैदान में आइए। उसमें बहुत क्षमता है उस व्यक्ति में, वो आपके लिए कुछ भी कर सकता है। शिक्षक भर्ती के लिए एक मजबूत स्तंभ आप सभी को रजत सिंह के रूप में मिला है, उसको अपना नेता मानिए और उसके साथ चलिए। मैं एक सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ कि रजत सिंह के साथ आइए और जुड़िए, और कोई नेता कौन क्या कह रहा है उसके चक्कर में मत पड़िए। आपको ज़मीनी स्तर पे आपकी लड़ाई सिर्फ रजत सिंह ही करवा सकता है और किसी में दम नहीं है। है तो कई लोग, मैं आपको बता रहा हूँ, कई लोग हैं अपने आप को नेता कहते हैं, लेकिन जो भूमिका रजत सिंह ने निभाई है, जो निभाता आ रहा है, वो कोई नहीं निभा सकता। दोस्तों, आइए मैदान में और एक शेर की दहाड़ प्रशासन के सामने और उत्तरप्रदेश सरकार के सामने युवाओं की दहाड़ दिखनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत।